Hello students students tribal community का भारत के फ्रीडम स्ट्रगल के हर एक फेज में काफ़ी इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन हमको देखने को मिलता है। चाहे अगर हम बात करें भारत की जो पहली स्वतंत्रता संग्राम की जो लड़ाई थी, जिसे हम 1857 की रिवोल्ट कहते हैं, उससे भी पहले ट्राइबल कम्युनिटी के जो लोग हैं उनके द्वारा राजमहल हिल्स पे अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाई गई, जिसे हम अगर हम बात करें जिसे हम संताल रिबेलियन के रूप से जानते हैं। और वैसे ही आप देखिए कि छोटा नागपुर प्लेट्यू में जो भगवान बिरसा मुंडा के द्वारा वहाँ के जो ट्राइबल पीपल्स हैं उनको यूनाइट किया गया जो अंग्रेजी हुकूमत थी उसके खिलाफ में। तो ऐसा ही एक मूवमेंट है वो हमको राजस्थान के अंदर देखने को मिलता है। राजस्थान के अंदर अगर हम बात करें जो बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे लोकेटेड है mangarh dham. मानगढ़ की पहाड़ियों के ऊपर ये धाम है जो लोकेटेड है। mangarh dham को वहाँ बेसिकली गोविंद गुरु, वहाँ लोकलाइट एक गुरु होते हैं, वो इनको लीड करते हैं इस मूवमेंट को। तो स्टूडेंट्स आज हम इस video में जानेंगे कि क्या है mangarh dham, कौन लोग थे उस मूवमेंट के अंदर जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, क्यों mangarh dham को आदिवासी आदिवासी लोगों का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है, तो उसके बारे में आज हम इस video में जानेंगे। स्टूडेंट स्टूडेंट्स अगर हम बात करें मानगढ़ के इस हत्याकांड की, इस नरसंहार की, तो मानगढ़ का ये जो नरसंहार है जिसमें ट्राइबल पीपल्स ने बहुत ज़्यादा अपना सेक्रीफाइस दिया है, ये आपको जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी छः साल पहले आपको देखने को मिलता है। ये सेम जिस तरीके से जलियांवाला बाग के अंदर जो वहाँ पे जो कम्युनिटीज़ हैं, वहाँ पे जो लोग हैं जो अमृतसर के अंदर लोकेटेड है, काफ़ी पीसफुली वे में प्रोटेस्ट कर रहे थे, इसी तरीके से मानगढ़ की पहाड़ियों के ऊपर जो लोग हैं वो इकट्ठे होते हैं, जो राजस्थान के बांसवाड़ा में सिचुएटेड है। लोग वहाँ पे अपने गोविंद गुरु के जो गाइडेंस है उसके लिए गए थे कि हमको आगे मूवमेंट को किस तरीके से लीड करना है, जो ब्रिटिश पीपल्स हैं उनकी पॉलिसी को किस तरीके से अपोज करना है। तो उसके लिए वहाँ पे वो लोग गुरु के पास इकट्ठे होते हैं अपने। उसी समय में जो अंग्रेजी हुकूमत थी उनके द्वारा उनको घेर लिया जाता है और उनके ऊपर गोली चला दी जाती है एक पीसफुल प्रोटेस्ट के अगेंस्ट में, जैसा कि जलियांवाला बाग के अंदर हुआ था। तो स्टूडेंट्स इसी पीसफुल प्रोटेस्ट के अंदर में 1500 के आसपास जो ट्राइबल पीपल्स हैं उनकी डेथ हो जाती है। तो इसको इसी वजह से आद-, आदिवासी पीपल्स का जलियांवाला बाग भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स अगर हम इस मूवमेंट की बात करें जिसके अंदर जिस ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा जो ये मूवमेंट है वो लीड किया गया था, उसे भील ट्राइब कहा जाता है। भील ट्राइब के द्वारा ये मूवमेंट चलाया गया था।
17 नवंबर 1913 के समय में ये मूवमेंट हुआ था बिफोर द जलियांवाला बाग, राजस्थान के बांसवाड़ा में, जो बेसिकली यहाँ पे एक ट्राई जंक्शन है। अगर हम बात करें जो राजस्थान, मध्य प्रदेश और आपको देखने को मिलता है कि जो गुजरात है उनका यहाँ पे जो बाउंड्री है, जो एरिया है वो शेयर होता है। इसी वजह से आप देखिए, और ये जो कम्युनिटी भी है, जो ट्राइबल कम्युनिटी भील नाम की जो कम्युनिटी है, ये आपको मध्य प्रदेश में, इवन अगर हम बात करें कि आपको महाराष्ट्र के अंदर, गुजरात के अंदर, राजस्थान के अंदर और हमारे कुछ नॉर्थ ईस्ट के एरिया हैं जहाँ पे ये कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है। तो अगर हम बात करें इस कम्युनिटी की, तो भील कम्युनिटी को बेसिकली यहाँ व्हील के रूप में जाना जाता है। व्हील वर्ड है बो के लिए यूज किया जाता है, धनुष जो होता है उसके लिए ये वर्ड है जो यूज किया जाता है। धनुष पुरुष भी इनको जाना जाता है। स्टूडेंट्स, आपने महाभारत की कहानी सुनी होगी कि महाभारत के अंदर गुरु द्रोणाचार्य को एक जो पर्सन है जंगल के अंदर मिलते हैं प्रैक्टिस करते हुए, एकलव्य। तो एकलव्य के ये लोग अपने आप को रिलेटेड अपने आप को मानते हैं, भील कम्युनिटी के लोग उन्हीं से रिलेटेड हैं। तो एकलव्य से की तरह जिस तरीके से जो एकलव्य है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थे, उनके द्वारा जो उनका जो बो है उसके अंदर में वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थे, उसको किस तरीके से चलाना है, किस तरीके से यूज करना है, उसी तरीके से इस कम्युनिटी के जो लोग हैं वो धनुषधारी के रूप में जाने जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा आइसोलेटेड हैं, हमारे मेन स्ट्रीम से ये नहीं जुड़े हुए हैं। आज भी ये आपको जो अगर हम बात करें फॉरेस्ट एरिया में आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स, ये सबसे लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है इंडिया के अंदर, जो आपको मध्य प्रदेश के अंदर में, जो आपको राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, हर जगह आपको देखने को मिलेगा। इसी कम्युनिटी के द्वारा जो यहाँ पे पिथौरा पेंटिंग है, जो भिलाला सब डिवीज़न है उसके अंदर जो पिथौरा पेंटिंग की जाती है वो आपको देखने को मिलेगी। इसी कम्युनिटी को यहाँ पे जो कल्चरली काफ़ी रिच हैं और इसी कम्युनिटी के जो लोग हैं वो जो घूमर का यहाँ पे जो डांस है वो आपको देखने को मिलेगा इन्हीं कम, जो भील कम्युनिटी है इनके लोगों के द्वारा। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, जो राजस्थान के अंदर जो mangarh के धाम के अंदर जो मैसेकरे हुआ, जो नरसंहार किया गया, उसकी अगर हम बात करें तो स्टूडेंट्स उस मूवमेंट को वहाँ पे लीड किए थे गुरु गोविंद। गुरु गोविंद उस समय में 1903 के समय में वहाँ पे जो नरसंहार होता है उससे 10 साल पहले वहाँ पे अपना एक धुनी है वो इस्टेब्लिश करते हैं। धुनी मीन्स यहाँ पे लोकल आश्रम के रूप में जाना जाता है, जहाँ पे वो तपस्या करते हैं, जहाँ पे वो अपना जो तप करते हैं वो वहाँ पे परफॉर्म करते हैं, लोग उनसे जुड़ते हैं। चाहे अगर हम बात करें कि स्पिरिचुअली वे में लोग उनसे कनेक्ट होते हैं, लोगों को वो मोबिलाइज करते रहे सोशल रिफॉर्म के रूप में। इसके अलावा जो ब्रिटिश की वहाँ पे जो पॉलिसी थी उनके अगेंस्ट में लोगों को वो यूनाइट करते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले अगर हम बात करें जो फोर्स्ड लेबर है उसके अगेंस्ट में लोगों को उन्होंने यूनाइट करना स्टार्ट किया।
इसके बाद में उन्होंने जो टैक्सेशन है उसके अगेंस्ट में लोगों को इकट्ठा किया कि आपके ऊपर जो टैक्सेशन है उसका चार्ज काफ़ी ज़्यादा है। तो यहीं पे जो गुरु गोविंद हैं जो लोगों को यूनाइट करते हैं, फोर्स लेबर और हाई टैक्सेशन जो इम्पोज किया गया था ब्रिटिश पीपल्स के द्वारा भील भील कम्युनिटी के लोगों के ऊपर, या अगर हम बात करें गुरु गोविंद के जो फॉलोअर्स हैं उनके ऊपर में, इसी के अगेंस्ट में 1913 में ये लोग इकट्ठे होते हैं। इसी के प्रोटेस्ट के अगेंस्ट में मानगढ़ की पहाड़ियों पे, जहाँ पे वो धोनी स्टेब्लिश है, जहाँ पे वो धोनी वहाँ पे सिचुएटेड है, वहाँ पे ये लोग इकट्ठे होते हैं और उसी समय में ब्रिटिश लोगों के द्वारा ये जो मैसाकर है वो किया जाता है। जो यहाँ पे जो अगर हम बात करें जो ट्राइबल लोग हैं उनका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ट्राइबल लोगों की डेथ हो जाती है 1500 के आसपास। तो वो 17 नवंबर का दिन था 1913 के समय में, बिफोर द जलियांवाला बाग, जहाँ पे गुरु गोविंद के जो फॉलोअर्स हैं उनके ऊपर में ब्रिटिश पीपल्स के द्वारा फायर, ओपन फायर कर दी जाती है एक पीसफुल प्रोटेस्ट के ऊपर में। तो स्टूडेंट्स ये mangarh dham से रिलेटेड है जो बांसवाड़ा के अंदर सिचुएटेड है, सदर्न राजस्थान के अंदर। अगर आपको कभी समय मिले तो आप ज़रूर जाइए मानगढ़ के इस धाम के ऊपर में। काफ़ी ब्यूटीफुल एरिया है, काफ़ी ग्रीन एरिया है राजस्थान, सदर्न राजस्थान। यहाँ से ही जो माही रिवर है वो भी क्रॉस करती है, जो मध्य प्रदेश से निकल के फिर गुजरात में जाती है। वो ही एक सिंगल रिवर है जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो 2 टाइम्स ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को कट करती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ऐसे ही शॉर्ट वीडियोज़ के थ्रू हम आपसे कंटिन्यू मिलते रहेंगे। तो thank you students, thank you very much.